हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, जितने भी छात्र Dr. Ram Manohar Lohia Avadh University में पढ़ते हैं वो इसमें बहुत ही कन्फ्यूज़न में है। फर्स्ट ईयर वालों को ये कन्फ्यूज़न है कि उनको अगर प्रमोट किया जाएगा तो कैसे किया जाएगा, किस आधार पर नंबर दिया जाएगा, और सेकेंड ईयर वालों को ये कन्फ्यूज़न है कि उनको प्रमोट किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, और थर्ड ईयर वालों की तो परीक्षा होनी ही होनी है। तो हम बात करेंगे दो बिंदुओं पर, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर को लेकर के। तो ये वीडियो आप पूरा देखना, तभी आपको समझ में आएगा। बहुत छोटी सी वीडियो है। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट ईयर वालों की। तो देखिए, फर्स्ट ईयर वाले इस बार प्रमोट होंगे। जैसी न्यूज़ आ रही, जैसे सूत्र बता रहे हैं, आपने देखा होगा हिंदुस्तान के पेपर में, कल के पेपर में न्यूज़ निकला था, उसमें साफ-साफ कहा गया था फर्स्ट ईयर वाले प्रमोट होंगे और फर्स्ट ईयर वालों को प्रमोट कर दिया जाएगा। अगले वर्ष जब वो सेकेंड ईयर की परीक्षा देंगे तो सेकेंड ईयर में जितना भी नंबर उनको मिलेगा उसी आधार पर उनको फर्स्ट ईयर में नंबर दे दिया जाएगा, ऐसा बोला गया है फर्स्ट ईयर वालों के लिए। अब बात करते हैं हम लोग सेकेंड ईयर वालों की। तो चलिए मैं सेकेंड ईयर वालों के लिए आपको पेपर कटिंग पर लेकर चलता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, आप इसको देखिए। द्वितीय वर्ष के अंक के आधार पर प्रथम वर्ष के अंक, देखिए पढ़िए इसको ध्यान से। पिछले वर्ष भी कोरोना की वजह से प्रथम वर्ष के छात्रों को बिना परीक्षा के अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिया गया था, लेकिन इन छात्रों को द्वितीय वर्ष की परीक्षा के आधार पर प्रथम वर्ष में अंक देना निर्धारित किया गया था। यानी जिन छात्रों की पहले परीक्षा नहीं हुई थी प्रथम वर्ष में, उनको कहा गया था कि अगले वर्ष आप सेकेंड ईयर की परीक्षा देंगे तो उसी के आधार पर आपको फर्स्ट ईयर में नंबर दिया जाएगा। यही वजह है कि इस बार द्वितीय वर्ष के छात्रों की परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। वहीं जिन विश्वविद्यालयों में प्रथम वर्ष की परीक्षा हो गई थी, देखिए ये पढ़िए आपके लिए, Dr. Ram Manohar Lohia Avadh विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए है। वहीं जिन विश्वविद्यालयों में प्रथम वर्ष की परीक्षा हुई थी, क्योंकि आप लोगों की हो गई थी, ऐसे द्वितीय वर्ष के छात्रों को प्रथम वर्ष की परीक्षा के अंकों के आधार पर अंतिम वर्ष में प्रोन्नत कर दिया जाएगा। बस इतना ही आपको समझना है, बाकी ये सारी चीज़ें सेमेस्टर वाली परीक्षाओं के लिए है, तो यहाँ आपको नहीं ध्यान देना है, इतना ही समझना था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, कहा गया है जिन विश्वविद्यालय में प्रथम वर्ष की परीक्षा नहीं हुई थी उनको देना पड़ेगा द्वितीय वर्ष में इस बार, और जिन विश्वविद्यालयों में प्रथम वर्ष की परीक्षा हो गई थी, तो हमारे लोग की हो गई थी, Ram Manohar Lohia Avadh विश्वविद्यालय की परीक्षा हो गई थी प्रथम वर्ष की, तो उन्हें इस बार द्वितीय वर्ष से सीधे उठा करके तृतीय वर्ष में प्रमोट कर दिया जाएगा।
यानी प्रथम वर्ष के आधार पर द्वितीय वर्ष में नंबर दे दिया जाएगा और द्वितीय वर्ष से उठा करके तृतीय वर्ष में उनको डाल दिया जाएगा। तो इस प्रकार डॉक्टर Ram Manohar Lohia Avadh विश्वविद्यालय की द्वितीय वर्ष की परीक्षाएं होने की संभावना बहुत कम है। कम इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि अभी डॉक्टर Ram Manohar Lohia Avadh विश्वविद्यालय ने कोई नोटिस जारी नहीं की है। हालांकि सरकार के नियमों के अनुसार ही चलना पड़ेगा, तो प्रमोट करना पड़ेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।